हलो फ्रेंट स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल प्रोफेशनल डुटी वर्ड में कैसे हैं आप सब तो गाइस देखिए आज मैं आपको बताऊंगे कि यह चार्ट जो होते हैं हमारे फेस चार्ट यह हमारे लिए कितने यूसफुल होते हैं देखिए होता क्या है अगर आप मेकप आर्टिस्ट हैं तो आप लोग सेमिनार भी अटेंट करते होंगे तो जब हम सेमिनार अटेंट करते हैं तो हमारे पास ऐसी चार्ट बुक होनी चाहिए क्योंकि उससे क्या होता है देखिए यह चार्ट बुक है तो यह जो फेस चार्ट है इस पर देखिए किया अपने जो मेकप के प्रोडेक्ट्स होते हैं वह भी यूज कर सकते हैं तो आप यहां पर आई मेकप जैसे आप करेंगे तो आप ना देख सकते हैं कि कौन से कलर के साथ कौन सा लुक अच्छा लग रहा है और हमारे पास मॉडल नहीं होती है तो हम यहां पर try कर सकते हैं इससे हम idea लगा सकते हैं हमारी color schemes को हम use करके देख सकते हैं उससे हमें idea हो जाता है कि कौन से color के साथ कौन सा color अच्छा लग रहा है कि कौन से color से एक साथ अच्छे लग रहा है हम जादा colors भी use करके try कर सकते हैं तो वैसे भी हम यहां पर कर सकते हैं, जैसे हमें कौन से लिप्स्टिक, कौन से आई मेकप के साथ यूज़ करनी चाहिए, कैसा लुक रियेट हो रहा है, हम हमारे एरबिश मेकप की प्रैक्टिस भी यहां पर कर सकते हैं, प्लस देखिए, इसमें न हर चीज मेंशन होती है कि जैसे हम सेमिनार में गए हैं तो आर्टिस ने क्या यूज किया है क्यों सा प्रोडेक्ट उन्हों ने यूज किया है तो उसके लिए आपको हर प्रोडेक्ट के लिए देखे चिक के लिए क्या यूज किया है लिप्स के लिए क्या यूज किया है कौन से कलर का आई शेडू यूज किया है कौन से color की lipstick यूज की है कौन से brand की lipstick यूज की है वो आप यहां पर mention कर सकते हैं तो आपके लिए बहुत easy हो जाएगा क्योंकि बहुत बार हम लोग जाते सैमिनार में लेकिन हम अगर write नहीं कर पाते या फिर वो कहीं मिस हो जाए तो हम भूल जाते कि उन्होंने क्या यूज किया था और कौन सा कलर था यूज हुआ फिर ना क्या पूरड़क्त था तो वह पूरा इसमें मेंचन होता है उसमें हर से colors use कि हैं तो वो colors हम यहां write करके और बाद में हम कभी उनको try कर सकते हैं तो इस तरह से जो face chart है वो आपके लिए बहुत ही beneficial है तो आप देखे online भी यह मिलते हैं और आप offline भी try कर सकते हैं offline भी maybe मिलते होंगे कोई भी stationary shopper आप try कर सकते हैं तो यह आपको बहुत जादा यूश्फूल रहेंगे आपके make-up की practice के लिए make-up practice बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि make-up में जितनी अच्छी आपके practice होगी उधना अच्छा आपका make-up होगा तो guys उमीद करती हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा वीडियो वीडियो अच्छा लगा है तो please like कीजिए share कीजिए subscribe पीजिए thank you